जिसने भी अहल्या की कहानी सुनी है, उसके मन में यह सवाल जरूर आया होगा, आखिर इंद्र ने अहिल्या के साथ ऐसा पाप क्यों किया? इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह थी। अहल्या कोई सामान्य महिला नहीं थी। इस कहानी की शुरुआत यहीं से हुई है। अप्सराओं में उर्वशी सबसे सुंदर अप्सरा मानी जाती थी और उसे इस बात का बहुत घमंड था। इसी कारण से एक बार brahma जी ने उर्वशी के अभिमान को चूर करने के लिए अहिल्या का निर्माण जल से किया था। अहल्या इतनी सुंदर थी कि भगवान इंद्र भी उसे विवाह करना चाहते थे, लेकिन भगवान brahma अन्य अप्सराओं की तरह अहल्या के जीवन को इंद्रलोक में बंद नहीं करना चाहते थे। इसलिए brahma ने अहिल्या को अध्ययन के लिए गौतम ऋषि के आश्रम में भेजा। ऋषि गौतम ने गुरु के रूप में काफी समय तक अहल्या का मार्गदर्शन किया। जब अहल्या विवाह योग्य हो गई तो ऋषि गौतम ने उसे brahma के पास वापस भेज दिया। यह जानकर इंद्र अपना विवाह का प्रस्ताव लेकर भगवान brahma के पास पहुंचे, लेकिन भगवान brahma और ऋषि नारद चाहते थे कि अहिल्या का विवाह ऋषि गौतम से हो, इसलिए उन्होंने इंद्रदेव से बचने के लिए एक चाल चली। उन्होंने अहल्या के लिए एक विवाह समारोह आयोजित किया और सभी असुरों, देवताओं को आमंत्रित किया। शर्त यह थी कि जो कोई भी पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाकर पहले आएगा वह अहल्या से विवाह कर सकता है। यह सुनकर इंद्रदेव प्रसन्न होकर चुनौती पूरी करने के लिए पृथ्वी पर चले गए। इस बीच आश्रम में ऋषि गौतम शिवलिंग के चारों ओर चक्कर लगाकर अपने दैनिक अनुष्ठान कर रहे थे। भगवान brahma ने ऋषि गौतम को बुलाया और उनसे अहिल्या से विवाह करने के लिए कहा, क्योंकि शिवलिंग के चारों ओर चक्कर लगाना पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने के समान था। ऋषि गौतम अहल्या से विवाह नहीं करना चाहते थे, क्योंकि वह उनसे बहुत बड़े थे और तपस्या के लिए उन्होंने सभी सांसारिक सुख त्याग दिए थे। लेकिन भगवान brahma के अनुरोध पर ऋषि गौतम ने अहिल्या से विवाह किया। चुनौती पूरी करने के बाद जब इंद्रदेव वहां पहुंचे तो उन्हें धोखा का एहसास हुआ। इंद्रदेव इस बात से बहुत क्रोधित हुए कि युवा अहल्या को एक ऐसे ऋषि को दे दिया गया जो किसी भी तरह से उनसे मेल नहीं खाता था। अहल्या ऋषि गौतम के साथ उनके आश्रम में रहने चली गईं। ईर्ष्यालु होने पर इंद्रदेव ने अहिल्या को पाने के लिए एक योजना बनाई। एक दिन जब ऋषि गौतम बाहर थे, इंद्रदेव ने उनका वेश धारण कर लिया और अहिल्या के पास आ गए। यह समझकर कि यह उसका पति है, अहिल्या ने अपनी सारी पवित्रता इंद्रदेव को समर्पित कर दी। जब ऋषि गौतम अपने आश्रम पहुंचे और अहल्या को किसी अन्य पुरुष के साथ देखा तो उन्होंने उसे पत्थर बनने का श्राप दे दिया। जब उन्हें यह पता चला कि वह दूसरा पुरुष कोई और नहीं बल्कि स्वयं इंद्रदेव थे, तो ऋषि गौतम ने इंद्र को बदसूरत और नपुंसक होने का श्राप दे दिया।